पाग्रा में चल रही सेना भरती में अव्यारतियों का फर्जी बाड़ा देखने को मिला जहां फर्जी दस्तावेजों के आधार पर कुछ युबग सेना में भरती के लिए आये थे सिकंद्रा पुलिस ने ऐसे 15 लोगों को ग्रफतार का जेल भेज दिया है मामला आगरा के सिकंद्रा छेत्र इस्थित आनन्द इंजीनियर कॉलेज का है जहां भारती सेना में जाने वाले युबाओं के लिए भरती की जा रही है भरती के दोरान कुछ लोगों ने फर्जी दस्तावेजों का उप्योग कर सेना में जाने का प्रियास किया पर सिकंद्रा पुलिस ने उनके इन मनसूबों पर पानी फेर दिया भरती के दोरान पुलिस ने ऐसे 15 लोगों को ग्रफतार कर लिया है जिन्होंने फर्जी आधार कार्ड वा फर्जी निवास प्रमाण पत्र के आधार पर आवेधन किया था उक्त युकों के पास से फर्जी दस्तावेजों के साथ लेपटॉप, स्केनर वा अन्य उपकरन बरावत किये गए देखिए जन्पद आगरा में कल से 15 फरवरी से आर्मी की रैली आयूजित की जा रही है जिसमें आसपास के जन्पदों से बच्चे आकर फिजिकल और दौर की एक्जाम दे रहें और इसमें ब्यापक सुरक्षा बेवस्था जो है बनाई गई है इसके प्रभारी के तौर पे सहायक के तौर पे सहायक पुलिस अधिक्षक हरी परवत और S.P.C.T. के नित्रत में पूरी सुरक्षा बेवस्था और इंटेलिजेंस कलेक्षन का कारे दिया गया है आज कल की कारवाई में हमारी टीम को खाना सिकंद्रा की टीम को काफी अच्छी सफलता प्राप्त हुई जिसमें कुल 15 लोगों को गिरफतार किया गया है इसमें से 10 इस्टुएंट हैं कैंडिडेट हैं जिसने फरजी आधार कार्ड या फरजी आवासिये निवास परमान पत्र के आधार पर एक्जाम में भरती में हिस्सा लिया है और सक्सेस्फुल होकर अपने कैरेक्टर वेरिफिकेशन या सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन का कारे कर रहते इसके अतरिक्त पांच भूलो गिरफ्तार हुए है जिनने जो कंप्यूटर लापटॉप के माध्यम से फरजी आधार कार्ड फरजी निवास परमान पत्र या फरजी जाती परमान पत्र और फरजी अन्य डॉकुमेंट्स तयार करते थे और बच्छों को उपलग्द कराते थे इन पांचों को भी गिरफ्तार कर कुल 15 लोगों को गिरफ्तार किया गया है ये पूरी प्रक्रिया में निवास के अस्थान के हिसाब से डेट फिक्स किये गया है और बच्चों को candidates एक्स्ट्रा मौका मिले फर्जी निवास प्रमान पत्र या आधार का तयार कर अलग-अलग दिनों में हिस्सा लेते हैं थाकि उन्हें अधिक मौका मिल सके और इसके लिए military intelligence की टीम पुलिस की local intelligence की टीम पुलिस की टीम लगी हुई थी और मैं इसलिए अपील भी करूँगा कि कोई भी व्यक्ति किसी के जहांसे में आये बिना फर्जी डॉकुमेंट के अधार पे इसमें हिस्सा ना ले अन्यता उनके बिरुद काथोर कारवाई करते हुए मुकदमा धर्ज किया जाएगा आगरा से दुश्यन तो पाध्याय की रिपोर्ट